विडियो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा गवर्मेंट ने इन 59 अप्लिकेशन को इंडिया में बैन कर दिया है दोस्तों इन अप्लिकेशन के बैन ओने से बहुत सारे लोग खुश भी होगे पर बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है कि हम इन अप्लिकेशन तो ये बैन तो हो चुक है चलो अच्छा हुआ पर हम इन अप्लिकेशन की जगा कौन सा अल्टरनेट अप डाउनलोड करे जो इनकी तरह हमारा काम करते और वो चाइनीज ना हो इंडियन हो या कोई और कंट्री हो पर चाइनीज ना हो दोस्तों डोट वरी दोस्तों मैं इसलिए मैंने आज ये वीडियो बनाई है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ इंडियन अप्स और कुछ अधर कंट्री के अप्स जो आपको अपका काम करने में मदद करेंगे और वो हांजी बाद एक मिट दोस्तों और चाइनीज नहीं है तो आप उनको बीना किसी दिक्कत के यूज कर सकते हैं आपको कोई भी स्क्योर्टी की चिंता नहीं है तो इन आपको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब किजिए जो दोस्तों चलिए शुन दोस्तों यूजी ब पर पॉपुरल था इंडिया के अंदर वैब ब्राउजिंग में दोस्तों हर एक बंदा इसको यूज करता था आज के टाइम में और क्या पता आप भी यूज कर रहे हो करते थे या करते होंगे अभी दोस्तों ये इसको तूरंत ही आप अपने मूबाइल में से ड्रीट कर पर क्योंकि दोस्तों ये बहुत ख़तरनाक अप्लीकेशन ये आपका डाटा ट्रांस्वर करता है और करता रहेगा पर आप इंडिया ने बैन करती है तो ये डाटा ट्रांस्वर नहीं कर पाएगा तो इसकी जगह आप वह ब्राउजर यूज कर सकते हैं जैसे कि क्रोम दोस जैसे कि आप यूज कर सकते हैं, डगडग को, दोस्तों ये भी एक trusted browser है, आप इसको प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं, तो दोस्तों चलते हैं, नेक्स अप्लिकेशन की वाँ, दूसरा अप्लिकेशन है, वो है यूजी न्यूज, दोस्तों जिसक की पता होगा, आप को यूजी न्यूज को बहुत जादा लोग यूज करते थे, न्यूज पढ़ने के लिए तर जगह अलग-अलग जगह की अलग-अलग भाशा में पढ़ने के लिए, पर दोस्तों ये भी एक चाइनीज एप है, और गौर्मेंट द्वारा इसे बैन कर दिया गया है, त तो इसकी जगह आप यूज कर सकते हैं, गूगल न्यूज यूज कर सकते हैं, पर ये दोस्तों इंडिया का निये, पर गूगल की ओर से यानि की एक ट्रस्टिड है, आप मन चाही भाशा में कहीं की भी न्यूज इसमें रीड कर सकते हैं, अगर दोस्तों आपको इंडिया क चाहिए तो आप यूस कर सकते हैं GEO News यह भी बहुत ही अच्छा है इसमें आप अख़बार आते हैं यानि कि na किनी नूज पेपर वहएक स्टेट के नूज पेपर आते हैं द्यानी करा सब इसमें आप कोई भी नूज रीड कर सकते हैं नूज पेपर में कोई भी भाशा में त तो दोस्तो अगर यह अप्लिकेशन आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक किजगा तो दोस्तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट एप्लिकेशन है जिसे कि दोस्तो आपको पता होगा कि इंडिया में बहुत सारे लोग फाइल ट्रासफर करने के लिए इन दो एप्लिकेशन का इस्तमाल करते थे जो हैं शेरिट और एक्जेंडर दोस्तो यह बहुत थी जौदा यूज करने वाले अप थे जो गूगल बाइफाइल फार करने के लिए और दोस्तो यह बहुद यह बहुत ही अच्छा अप्लिकेशन है पर चाइना का नहीं है और यह गूगल का अपिकेशन इसंपर तरस्ट कर सकते हैं यह स्क्योरलि आपके फार adviser को बहुत ही फास्ट ट्रासफर करते गा अगर दोस्तो आप इंडिया का application यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं यूज़ जियो स्विच दोस्तो जियो स्विच भी एक application है जियो की तरफ से इंडिया का है वो और आप उससे भी file securely और fastly transfer कर सकते हैं एक से दूसरे mobile में बिल्कुल fast और securely दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो चलते हैं हम नेक्स्ट अप्लिकेशन है जिसे कि दोस्तों आपको पता होगा कि बहुत सारे लोग अपने मुबाइल की स्टोरेज भढ़ाने के लिए यानि कि खाली क्ली करने के लिए और अपने मुबाइल को फा हो चुके हैं पर दोस्तों बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है कि हम इनकी जगह कौन सा अप्लिकेशन यूज़ करें तो दोस्तों वह बताएंगे हम दोस्तों जो आप इनकी जगह यूज़ कर सकते हैं वह गूगल फाइल दोस्तों गूगल फाइल एक गूगल की और स से आने वाला application है दोस्तों यह हमें पीछले apps में भी हमें आपको बताया है दोस्तों यह बहुत ही सारे काम करता है यह आपके mobile को clean भी करतेगा आपके mobile की storage को clean करतेगा और पिल्कुल clear and safe रखेगा आपके phone को और यह trusted application है तो इसको आप तुरंट play store से जाके download कर सकते हैं तो दोस्तों चलते हैं हमारे पांचवे application की पांचवे application है दोस्तों जैसे कि इंडिया में बात आती है कि video editing हम कैसे करें और दोस्तों कहीं बहुत सारे लोग इन तीन application यारी या दो application का बहुत ही ज्यादा यूज करते थे जो है Chinese app जो सबसे पहले टॉप पर आता था वह था वीवा video जोस्तों इस app का बो लोग बहुत ही ज्यादा video editing यूज करते थे और यह था Chinese app किसी को पता ही नहीं था पर government ने इसको भी बैंक कर दिया है और इसकी जगा यानि कि alternative apps का आप यूज कर सकते हैं जो कि इडिया के हैं और कुछ इंडिया के नियुक भार के हैं पर वो ट्रस्टेड application है आपको उनमें security से related कोई भी दिक्कत नहीं है कि वो है दोस्तों power director, kind master, in short, in short भी एक बहुत कमान का app है जिसमें आपको तरह तरह के effect और video editing तरह के तरह तरह के tolls मिल सकते हैं और काई master में भी तरह तरह के tolls मिलते हैं तो आप इन application को use करें Chinese को नहीं करें तो दोस्तों चलते हैं अगली application की और यानि कि sixth application की तो हमारे सब का account बैन हो चुगा यानि कि पूरा का पूरा tik-tok ही बैन हो चुगा क्योंकि यह आपका data share करता था चाइना को क्योंकि यह चाइना का app है चाइना को शेयर करेगा और चाइनीज ने तो दोस्तों हमारी जो government है उन्होंने इस app को बैन कर दिया है totally और इस app का जो alternative है वो को नमस्कार टिक-tok आपका भाई इसका application कोई नी बनता बन सकता नमस्कार है वही टिक-tok को तो दोस्तों अगर वीडियो आपको यह अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सस्क्राइब कीजिए अप्लिकेशन है और इस वीडियो का आखरी application है वो है दोस्तों उन सब का अगाउंट भी बैन और टिक-tok भी बैन हो चुका है क्योंकि अपना डाटा चाइना को शेर करता था आपका डाटा और जो दोस्तों इस का अल्टरनेट है वो अभी तक तो इंडिया में नहीं है पर अगर आगे होगा तो हम आपको जरूर बताएंगे और अपी तक तो दूर दूर तक चाइनिज अदूर दूर तक कोई भी चांसिस नहीं है टिक-tok का अल्टरनेट बनने के लिए तो भाई नमस्कार भाई टिक-tok को आपके जसा कोई नहीं था पर आपने गलती करती डाटा शेर करके तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सुस्क्राइब कीजिएगा तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में